हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अब हम एनालिसिस करेंगे bank nifty के बारे में। अब यहाँ पे सभी के मन में सबसे बड़ा जो सवाल चल रहा है, क्या क्रैश की शुरुआत हो चुकी है या क्रैश आएगा, या फिर कुछ लोग इसे कह सकते हैं कि प्रॉफिट बुकिंग आएगी, क्योंकि बहुत सारे फैक्टर मार्केट में ऐसे चल रहे हैं, चाहे वो इन्फ्लेशन हो, वॉर की सिचुएशन हो या कितनी भी तरह की। इस टॉपिक्स पे मैंने पहले भी बात की हुई है, लेकिन हम हमेशा किस क्या डिस्कशन करते हैं, प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग डिस्कशन करते हैं, और सभी को सलाह भी यही दी जाती है कि प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग ही हम काम करेंगे। मार्केट में चाहे क्रैश आए, चाहे गिरावट आए, चाहे प्रॉफिट बुकिंग आए, चाहे तेजी आए, हम किसी भी चीज पे ध्यान नहीं देंगे, हम सिर्फ और सिर्फ प्राइस एक्शन देखेंगे। साथ ही साथ हम ये भी देखते रहेंगे कि कोई चार्ट पैटर्न तो हमें दिखाई नहीं दे रहा या कोई कैंडलस्टिक पैटर्न तो हमें दिखाई नहीं दे रहा। अगर वो दिखाई देता है उसके अकॉर्डिंग ट्रेड बनाएंगे। अगर बियरिश दिखाई दे रहा है तो हम सेलिंग की तरफ जाएंगे, बुलिश दिखाई दे रहा है तो हम बाइंग की तरफ जाएंगे। इन तरह की सिचुएशन का हम ध्यान रखेंगे, किसी इंपॉर्टेंट लेवल पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, इन सारी चीजों को ऑब्जर्व करने की कोशिश करेंगे, जैसे कि आज भी हम करने वाले हैं। तो इस बात से आपके मन में कोई कुछ भी डाल दे कि क्रैश आएगा या फिर इस तरह की सिचुएशन आएगी, कुछ भी तैयार रहे। और एक गलती और बिल्कुल भी नहीं करनी है जो ज्यादातर लोग करते हैं। अब काफी लोग क्या सोचते हैं, मतलब मैं ये डिस्कस कर देता हूं क्योंकि, क्योंकि इस तरह के मुझे काफी कमेंट आते हैं, ईमेल भी आते हैं। क्या होते हैं, कुछ लोग दिमाग लगाते हैं और वो सोचते हैं कि क्रैश तो आने वाला है या प्रॉफिट बुकिंग आने वाली है, क्यों ना हम पी परचेज करके रख ले, या महीने की जो एक्सपायरी होती है उसका पी उठा ले, या काफी सस्ता पी उठा ले, जब क्रैश आएगा हमारा मतलब प्रीमियम की वैल्यू बहुत तेजी के साथ बढ़ जाएगी और हमारा बहुत सारा प्रॉफिट हो जाएगा। इस तरह के थॉट आते हैं सभी के मन में, ज्यादातर लोगों के मन में जो नए नए मार्केट में आते हैं। देखो, चीजें इस तरीके से काम नहीं करती है, ये मैंने आपको पहले भी समझाया है, क्योंकि आप खुद ही देख लो कि इतने दिनों से क्रैश की सिचुएशन चल रही है मार्केट में, वो इन्फ्लेशन के कारण हो या किसी भी कारण से हो, आया नहीं आया, तो हमें सारे पहलू को ध्यान रखता है। इसलिए मैं आपको कहता हूं हमेशा प्राइस एक्शन पे फॉलो करो, भले ही कम पैसा बन जाए कोई बात नहीं, ठीक है। लालच करोगे तो मारे जाओगे। क्लियर है? आइए एनालिसिस करते हैं, मार्केट के मोमेंटम को समझते हैं। सबसे पहला मेरा आपके लिए सवाल, आज के दिन आपको कौन सा यहां पे पैटर्न दिखाई दे रहा है? मैंने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं, कितने लोगों ने देख लिया अभी मैं दिखाऊंगा, आपको कमेंट करना है, आपको मेरे बताने से पहले दिखाई दे गया था या फिर मेरे बताने के बाद आपने उस पैटर्न पे ध्यान दिया है। एक तो वो चीज हम डिस्कस करेंगे, दूसरी जो हमारी इंपॉर्टेंट रेंज है उसका भी डिस्कशन करेंगे। लेकिन आज के दिन को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे <clears throat> सॉरी, मार्केट ने एक गैप डाउन ओपनिंग दी, फिर मार्केट ने उस गैप को फिल करने की कोशिश की, फिल भी किया, फिर मार्केट ने वहां पर रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया और फिर आपको गिरावट दिखाई। और जो हमारा एक जोन था, आपके याद हो, 41,500 और नीचे की तरफ आप देखेंगे 41,100, इसका भी हम डिस्कशन आगे करने वाले हैं। मार्केट इस जोन में एंटर हुआ और फिर उससे बाहर निकल गया। इस तरह की हमें सिचुएशन देखने को मिली। अब ये भी काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसका वहीं पर डिस्कशन करेंगे। फिलहाल मैं आपको लेके चलता हूं पैटर्न की तरफ। कौन सा पैटर्न हमें मार्केट में दिखाई दे रहा है, ईमानदारी से कमेंट करके बताना है। मेरे दिखाने से पहले कितने लोगों ने इस पैटर्न को देख लिया था। चार पैटर्न मैंने आपको बताए हुए हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न आपको बताए गए हैं, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न आपको बताया गया है और एक पैरेलल लाइन वाला पैटर्न आपको बताया गया है। यहाँ पे मुझे ये वाला पैटर्न दिखाई दे रहा है, ऊपर आप साफ-साफ देख सकते हैं आपको क्या दिखाई दे रहा है, रेजिस्टेंस। नीचे आप साफ-साफ देख सकते हैं आपको क्या दिखाई दे रहा है, सपोर्ट। फिर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया और यहां से आपको बेहतरीन सेलिंग अपॉर्चुनिटी मार्केट में देखने को मिली। अब यहां पे आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज दिखाई दे रही है जो कि मैं आपको हमेशा एक्सप्लेन करता हूं, पर लेकिन आज भी डिस्कस करूंगा क्योंकि मैं चाहता हूं ये आपके दिमाग में फीड हो जाए। मैंने आपको एक बात बताई हुई है, अगर सपोर्ट जोन है, ब्रेकडाउन मिलेगा तो रेजिस्टेंस जोन में बदल जाएगा, ये मैंने आपको बताया हुआ है। दूसरी चीज मैंने आपको एक और समझाई हुई है, मान लो ये सपोर्ट जोन है, मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे देता है, तो यहां पे दो तरह की सिचुएशन होती है। पहली सिचुएशन क्या होती है, मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया और मार्केट गिरता ही चला जाता है, यहां पे हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है। क्लियर है। दूसरी सिचुएशन क्या होती है, अब मान लो ये सपोर्ट जोन है, मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया, एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी आपको यहां पे क्रिएट होती है। फिर मार्केट वापस आता है, रिटेस्ट करता है इस लेवल को, क्योंकि यहां पे ये वाली थ्योरी काम करेगी कि हमारा जो सपोर्ट था ब्रेकडाउन मिलके वो रेजिस्टेंस बन चुका, तो सपोर्ट था, ब्रेकडाउन मिला, रेजिस्टेंस में बदल गया और मार्केट ने इसे रिटेस्ट भी कर लिया और फिर से गिरना शुरू किया। यहां से भी आपको एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है। इस वाले केस में आपको दो सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलती है, इस वाले केस में आपको एक ही, यानी कि सेल तो आप यहां पे भी कर सकते हैं, कहीं पे भी कर सकते हैं, लेकिन जो एक बेहतरीन सेलिंग अपॉर्चुनिटी है बड़ा प्रॉफिट बनाने के लिए वो यहीं से क्रिएट होती है। इसमें दो बार मिलती है, इसमें एक बार मिलती है। आपको ये कुछ अलग से सीखने को मिला होगा और मजा आया होगा। अब ये मैंने आपके साथ डिस्कस क्यों किया, क्योंकि यहां पे हमें ये सेकंड वाला केस नजर आ रहा है। कैसे, मैं अभी समझाता हूं आपको। यहां पे आप देखेंगे, अगर आप इसे आगे एक्सटेंड करेंगे, ये एक सपोर्ट जोन था, ब्रेकडाउन मिला, हमारा एक कैंडलस्टिक पैटर्न भी है उसका भी ब्रेकडाउन मिला, आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिली। यहाँ पे पहला सिग्नल आपको यहाँ पे मिला सेलिंग का, फिर मार्केट वापस आया, इसे रिटेस्ट किया और इस लेवल पर रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, फिर गिरावट दिखाई। तो आपको यहाँ पे दो बार सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिली थी, दूसरी आपको यहाँ पे मिली थी, पहली आपको यहाँ पे मिली थी। किस किसने इस बात को समझा, नया लगा, वो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। किस किसने इस पैटर्न को पहले ही देख लिया था वो भी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं।
अब मैं आपको आगे लेके चलता हूं और यहां पे डिस्कशन करेंगे हम प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग सपोर्ट और रेजिस्टेंस का। साथ ही साथ इन दोनों जोन को भी हम समझने की कोशिश करेंगे, जो कि मैंने वीडियो की शुरुआत में आपसे वादा किया था 41,500 और 41,100। <clears throat> पहला डिस्कशन करते हैं। अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है, फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 41,800 पे हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप साफ साफ देखेंगे सेवंथ को भी मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया। फिर नाइन्थ को देखेंगे, नाइन्थ को हमें यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ मार्केट दिखाई दिया। फिर आप देखेंगे कि यहीं पे ही आपको क्लोजिंग देने की कोशिश की थी मार्केट ने, लेकिन यहीं पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके लास्ट कैंडल में मार्केट ने आपको यहाँ पे गिरावट भी दिखाई। तो अगर कल के दिन आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला तो 41,800 आपके लिए रेजिस्टेंस होने वाला है। अगर इसका ब्रेकआउट मिला फिर आप देखेंगे 41,900 आपके लिए अगला रेजिस्टेंस रहने वाला है। यहाँ पे भी आप नाइन्थ को देख सकते हैं, एक बेहतरीन आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिला था। लेकिन जो सिचुएशन मार्केट में चल रही है, जिस लेवल पे मार्केट में खड़ा है, वहां पे हमारे लिए सबसे जरूरी समझना है एक तो 41,500, एक 41,100। ये इसका डिस्कशन करते हैं। अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, इस सिचुएशन पे जो पहला सपोर्ट बनने वाला है 41,500 बनने वाला है। अब ये जो लेवल है ये पहले एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में काम कर चुका है और आज के दिन भी इसने पहले सपोर्ट दिखाया, ब्रेकडाउन देने के बाद एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी दिखाया, यानी कि एज ए रेजिस्टेंस ये लेवल काफी इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसका मिल रहा है ब्रेकआउट, और हम जानते हैं अगर कोई रेजिस्टेंस जो है ब्रेकआउट मिलता है तो सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा, यानी कि अगर नेगेटिव मोमेंटम आया तो पहला सपोर्ट हमारे लिए 41,500 है। अब ध्यान से समझना मैं आपको क्या कहूंगा, अगर इसका ब्रेकडाउन आ गया तो तब ये सपोर्ट नहीं रहने का, ये एकदम से हमारे लिए रेजिस्टेंस बन जाएगा और कोशिश करेगा मार्केट इसी रेंज को फॉलो करे। जो रेंज पहले आपको यहां पे दिखाई दे रही है, मार्केट इसी रेंज को आपको फॉलो करता हुआ दिखाई दे। यहां तक चीजें क्लियर है। अब यहां पे एक और चीज इंपॉर्टेंट है, हालांकि सपोर्ट जोन तो रहने वाला है 41,100 अगर इसका ब्रेकडाउन आया, लेकिन बात इतनी सिंपल नहीं है, इसे समझने की कोशिश करो। जिस तरीके से आज मार्केट ने मोमेंटम दिया है कि पहले इस रेंज से बाहर निकला, फिर अंदर आ गया, फिर बाहर निकला, ऐसा ही हमारा सेवंथ को भी हुआ था। मार्केट पहले इस रेंज से बाहर निकला, फिर अंदर आ गया, फिर बाहर निकला। इस तरह की सिचुएशन हमें सेवंथ को भी देखने को मिली थी, जो आपको टेंथ को देखने को मिली है, यानी कि दोनों दिन सेम ही सिचुएशन देखने को मिली है। अब इन दोनों दिनों में सिर्फ इतना ही कॉमन नहीं है, एक चीज और कॉमन है यहां पे। यहां पे जो कॉमन है ये है सपोर्ट लेवल।
जिस जोन में आपको सेवंथ को सपोर्ट देखने को मिला था, उसी जोन में आपको टेंथ को भी सपोर्ट देखने को मिल रहा है। यह सबसे ज्यादा जरूरी है। तो यानी कि इस हिसाब से हमारे लिए एक और सपोर्ट लेवल निकल के आ जाता है, क्योंकि यहां पे अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएंगे, चीजों को समझने की कोशिश करेंगे, थर्टी फर्स्ट को सेम ही जोन में हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला था। अब थोड़ी सी अपनी नजर को और पैनी करो, चीजों को और समझने की कोशिश करो। चाहे हम बात करें ट्वेंटी फोर्थ की, ट्वेंटी फोर्थ को भी इस जोन पे मार्केट ने इंपॉर्टेंट दिखाया है। ट्वेंटी सेवन को भी आप देखेंगे यहां पे आपको बेहतरीन रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। थर्टी फर्स्ट का तो मैंने डिस्कशन कर दिया। फर्स्ट नवंबर का देखो, इसी जोन की मार्केट रेस्पेक्ट कर रहा है। सेकंड नवंबर का देखो, इसी जोन की रेस्पेक्ट कर रहा है। फिर आप आगे जाएंगे, थर्ड नवंबर को इसी जोन की रेस्पेक्ट कर रहा है। फोर्थ नवंबर को जाएंगे, इसी जोन की रेस्पेक्ट कर रहा है। क्या आपको कुछ कड़ियां जुड़ती हुई नहीं दिखाई दे रही? अगर हम सारी कड़ियों को जोड़ दे तो यानी कि यहां से हमें एक बात समझ में आती है कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट तो है 41,500 और नीचे की तरफ 41,100, इन लेवल्स के बारे में हम जानते हैं, लेकिन एक और अपॉर्चुनिटी हमें मार्केट में दिखाई दे सकती है। इसे समझना कैसे है? जैसे ही मान लो मार्केट ने नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, 41,500 का भी मार्केट ने ब्रेकडाउन दे दिया, आपने सेलिंग पोजीशन बनाई हुई है। जैसे ही मार्केट इस लेवल के पास आता है तो समझदारी है अपना प्रॉफिट बुक कर लो, क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट लेवल हमें दिखाई दे रहा है। मैंने सारी कड़ियां भी जोड़ के आपको दिखाई है अलग-अलग ड्रॉ करके, तो यहां से हम ये चीज समझ रहे हैं। अगर इसका ब्रेकडाउन आया फिर एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है, अगर प्राइस नीचे सस्टेन कर गया, क्योंकि फिर पॉसिबिलिटी है 41,100 को मार्केट अचीव करे। क्लियर है? और अगर फिर से इसी रेंज के अंदर आ गया तो यही रेंज फॉलो होने की पॉसिबिलिटी है। अगर इससे बाहर निकलने की कोशिश की तब भी हमें पता है कहां पे सपोर्ट कहां पे रेजिस्टेंस है। अब बातों को और घुमाते हैं। देखो इतनी ही चीज में आपको कितनी चीजें समझने के लिए मिल रही है और सब कुछ मैं लॉजिक के साथ आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। अब मैंने आपको, आपके याद होगा अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस देखी है, मैंने आपको बताया 41,500 आपके लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है, 41,100 भी एक आपके लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर मार्केट नीचे की तरफ आया तो मार्केट इस जोन में सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा, अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया तो मार्केट इस जोन में रेजिस्टेंस लेने की कोशिश करेगा। यह आपको समझाया गया था। अब कड़ियां जोड़ते हैं, ये देखो जुड़ती हुई आपको नजर आ रही है, और आगे ड्रॉ करो, ये देखो आज के दिन देखोगे टेंथ को, ये भी देख लो, आपको इसी जोन में रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है।
देखो प्राइस एक्शन को हल्के में मत लो, जो मैं आपको समझाता हूं पॉइंट टू पॉइंट एक एक चीजों को समझा करो, इन्हें ध्यान दिया करो, इन्हें मतलब बाद में भी डिस्कस किया करो, अपने आप प्रैक्टिस किया करो। क्लियर सारी चीजें तब होगी, एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आप तब ग्रैब कर पाएंगे, अच्छा प्रॉफिट आप तब बना पाएंगे जब सारी चीजों को समझने लग जाओगे। यहाँ पे समझ पा रहे हो कि नहीं मैं आपको क्या समझाया। आगे बढ़ते हैं, काफी कुछ इंटरेस्टिंग चीजें आने वाली हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं नो ट्रेडिंग जोन का। यहाँ पे आप देखेंगे दो रेड लाइन, ऊपर वाली लाइन की बात करेंगे 41,674 जो कि 1 नवंबर का डे हाई भी है। नीचे वाली लाइन की बात करेंगे ये है 41,497। जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देता है आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए, आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना चाहिए। अगर आपको मिलता है इसका ब्रेकआउट प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज। वहीं पे अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकडाउन प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। अब ऊपर की तरफ क्या लेवल रहेंगे, नीचे की तरफ क्या लेवल रहेंगे, इनका डिस्कशन करते हैं हम पिवट पॉइंट की मदद से। अगर bank nifty में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, ऐसी स्थिति में जो पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 41,693 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है जो आपको दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 41,800 पे दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है जो आपको तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 41,907 पे आपको दिखाई दे रहा है। वहीं पे बात करें bank nifty में, अगर आपको देखने को मिला एक नेगेटिव मोमेंटम, ऐसी स्थिति में जो पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 41,431 पे नजर आ रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो आपको दूसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है 41,327 पे दिखाई दे रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिला जो आपको तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है 41,158 पे आपको दिखाई दे रहा है। वहीं अब हम बात करते हैं ऑप्शन चेन की। ऑप्शन चेन पे आप देखेंगे 17 नवंबर की हमने एक्सपायरी सिलेक्ट कर रखी है। कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को। सपोर्ट और रेजिस्टेंस का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन होगा ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन होगा। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हम बात करें रेजिस्टेंस की, तो 42,000 पे आपको एक रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, जहां पे आपको 10.6 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है फिर आप देखेंगे 42,200 पे, जहां पे आपको 6.3 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें सपोर्ट की, एक बेहतरीन सपोर्ट नजर आ रहा है 41,500, ये मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। यहाँ पे आप देखेंगे 10.6 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर आप देखेंगे सीधा सीधा 41,000 पे, जहां पे आपको 6.5 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताएगा कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.